वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास इस टाइप की कोई भी jhalar light है, फिर जब आपकी jhalar light 55 मीटर की है, पैंसठ मीटर की है, पिचासी मीटर की है या फिर 100 मीटर की है और उस झालर में लगी ये डिब्बी खराब हो गई है या फिर गुम हो गई है, तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी झालर को बिना डिब्बी के भी जला के उसे यूज कर सकते हो। काफ़ी सारे भाई क्या करते हैं, जब उनकी डिब्बी गुम हो जाती है, ख़राब हो जाती है, तो वो झालर को भी उठा के फेंक देते हैं, सोचते हैं कि भाई बिना डिब्बी के तो अब ये झालर किसी भी काम की नहीं है। लेकिन आज जो मैं आपको तरीका बताऊंगा फ्रेंड, उसकी मदद से आप बिना किसी डिब्बी के भी अपनी झालर को जला के यूज कर पाओगे। तो वीडियो बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से सारी चीजें समझ में आएगी। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें ये देखना है कि हमारी jhalar light के अंदर कितनी वायर लगी हुई है। जैसे कि मेरे पास जो jhalar light है फ्रेंड, इसके अंदर टोटल तीन वायर है, एक दो तीन। तो किसी किसी झालर के अंदर आपको हो सकता है चार वायर मिल जाए, पांच वायर मिल जाए, छह वायर मिल जाए। और ज़्यादा वायर देख के ना अक्सर लोग घबरा जाते हैं कि यार अब इसके अंदर हम कैसे कनेक्शन करें। तो आज जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ फ्रेंड, उसके हिसाब से अगर आपने कैलकुलेशन करना सीख लिया तो आपकी झालर में जो सौ वायर होगी ना फ्रेंड, तो भी आप बड़े आराम से उसके अंदर कनेक्शन करके अपनी jhalar light को यूज कर पाओगे। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या देखना है अपनी jhalar light के अंदर, हमें ये देखना है कि कितनी वायर के अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है। तो इसके लिए थोड़ा सा हम झालर को ऐसे खोल लेंगे और खोलने के बाद देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हम इस एलईडी को लेते हैं क्योंकि सबसे आगे यही एलईडी है। तो इसके अंदर आप देख सकते हो इस वायर के अंदर हमारी यहाँ पे एलईडी लगी हुई है। तो एक वायर तो हमें यहाँ पे मिल गई। अब उसके बाद इसके पीछे वाली एलईडी को हम देखेंगे तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरीके से वायर को खींच लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम वायर को खींचेंगे तो एक वायर हमें ये वाली मिल गई जिसके अंदर एलईडी लगी हुई है। तो दो वायर इस झालर के अंदर ऐसी है फ्रेंड जिसके अंदर हमारी एलईडी लगी हुई है, और एक ये जो वायर है फ्रेंड, इसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी हुई है। ये वायर यहाँ से शुरू होके जो इसकी jhalar light की आखिरी एलईडी है, देखिए आखिरी एलईडी ये वाली है, इसके साथ में देखिए तीनों वायर आपस में जाके जुड़ी हुई है। ये हमारा झालर का आखिरी एलईडी है, उसी के अंदर ये हमारी जाके जुड़ी हुई है। तो इस तरीके से यहाँ पे इसकी वायरिंग होती है। अब चलिए मैं आपको इस पेज के अंदर बताता हूँ फ्रेंड कि किस तरीके से आपको इनके कनेक्शन करने हैं ताकि आप बिना डिब्बी के इसे जला पाओ। और साथ में ये भी बताऊंगा कि अगर आपकी झालर के अंदर तीन वायर है, चार या पांच या छह वायर है तो कैसे कनेक्शन करोगे। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना, क्योंकि आप वीडियो को ध्यान से देखते नहीं, उसके बाद फिर आपकी झालर खराब हो जाती है। तो आप कमेंट करके बोलते हो कि सर आपकी वजह से मेरी झालर खराब हुई है। तो भाई गलती आप करते हो और इल्जाम मेरे ऊपर डालते हो, तो ये अच्छी बात नहीं है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है कि हमारे पास एक वायर ये है, इसके अंदर क्या है कि थोड़ी थोड़ी दूर पे हमारी इस तरीके से एलईडी लगी हुई है। ये देखिए इस तरीके से हमारी एलईडी थोड़ी थोड़ी दूर पे ऐसे लगी हुई है। और ये जो एलईडी होती है ना इस टाइप की, जितनी भी jhalar light आती है मार्केट के अंदर, इनके अंदर सारी एलईडी सीरीज में लगी रहती है। तो एक वायर तो ये होगी और ये देखिए हम दूसरी वायर बना लेते हैं, इसके अंदर भी थोड़ी थोड़ी दूर पे हमारी एलईडी यहाँ पे ऐसे लगी हुई है, ठीक है। और एक वायर ऐसी है फ्रेंड जो कि सीधा ऐसे गई हुई है, इसके अंदर लिपटी हुई है, इसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं है। तो इस तरीके से हमारी तीन वायर होगी। अब इसके अंदर क्या है फ्रेंड कि ये जो हमारा आखिरी हिस्सा है, जो झालर का आखिरी हिस्सा होता है, उसके अंदर मैंने आपको दिखाया कि इस एलईडी के साथ में ही हमारी सारी वायर जुड़ी होती है। तो यहाँ पे ये लास्ट में क्या होता है कि तीनों वायर आपस में जुड़ी रहती हैं, ठीक है। अगर आपकी लास्ट एलईडी की वायर कट जाए तो आपको कुछ भी नहीं करना, तीनों वायर को छीलना है और आपस में जोड़ के टेप मार देना है। बिल्कुल सिंपल है, उसमें ज़्यादा आपको कंफ्यूज नहीं होना। अब उसके बाद ये जो हमारे पास आगे की तरफ हमारी तीन वायर बची है, एक दो तीन, इसको हम कैसे करेंगे? तो इसके लिए देखिए फ्रेंड बिल्कुल सिंपल है। आपको क्या करना है, जिस वायर के अंदर एलईडी लगी है उस वायर को एक साथ में जोड़ लेना है। ये हमारी एक वायर बन गई और जिसके अंदर एलईडी नहीं लगी उसे हम एक अकेले छोड़ देंगे इस तरीके से। अब हमारे पास एक और ये दो, दो वायर होगी और दो वायर को हम सीधा क्या करेंगे, अपने सॉकेट के अंदर लगाएंगे और हमारी एलईडी जल जाएगी। ये हो गया। अब चलिए एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, तीन वायर होगी तो क्या करोगे? तो तीन वायर के अंदर देखिए एक वायर हम मान लेते हैं ये है और इसके अंदर भी हमारी एलईडी ऐसे लगी हुई है। ये इस तरीके से हमारी एलईडी यहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। अब इसका भी हम क्या करेंगे, इसके अंदर एलईडी लगी है तो इसको भी हम इसी के साथ में जोड़ देंगे। इसी तरीके से अगर चार वायर के अंदर एलईडी लगी है तो यहाँ पे इस तरीके से ये देखिए हमारी ये चौथी वायर है, इसके अंदर एलईडी लगी है तो ये पीछे जाके तो सारी आपस में जुड़ी रहती है, ये तो आपको क्लियर हो गया। तो ये जिसके अंदर एलईडी लगी है इसको भी हम इसी के साथ में जोड़ लेंगे। यानी मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको सिंपल सा बस ये देखना है कि जिस वायर के अंदर एलईडी लगी है उसको एक साथ में जोड़ लीजिए और जिस वायर के अंदर एलईडी नहीं लगी है उसको एक साथ में जोड़ लीजिए, क्योंकि काफी सारे झालर के अंदर ऐसा भी होता है कि दो वायर ऐसी होती है जिसके अंदर एलईडी नहीं लगी रहती। तो यहाँ पे ये इसके साथ में पीछे तो इकट्ठे जुड़ेंगे और यहाँ पे आके ये दोनों आपस में एक हो जाएंगे। तो ये फिर से हमारा यहाँ पे एक और दो बन गया। बस इसी तरीके से यहाँ पे वायरिंग होती है, बिल्कुल सिंपल है। अब चलिए यहाँ पे मैं इसी हिसाब से आपको इसे जला के भी दिखाता हूँ कि भाई ये जलेगी भी या फिर मैंने वैसे ही आपको बता दिया कि हाँ ऐसे ऐसे कर लो और हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। तो दो वायर है जिसके अंदर एलईडी लगी है, तो यहाँ पे देखिए दोनों को मैं इकट्ठा कर रहा हूँ। ये देखिए दोनों को मैंने इकट्ठा कर लिया। वायर को थोड़ा सा हम छील लेते हैं फ्रेंड। वायर की इतनी घटिया क्वालिटी होती है इस टाइप की झालर के अंदर, मैं क्या ही बताऊं, लेकिन फिलहाल क्या कर सकते हैं यार, जब सस्ता माल मिलता है तो क्वालिटी कौन देखता है यहाँ पे। तो इस तरीके से देखिए ये हमारी दो वायर होगी और इसको हमने जोड़ के एक कर लिया है। अब एक वायर ये ऐसी है जिसके अंदर कोई भी एलईडी नहीं लगी, तो इसको हमने ये एक ही छोड़ दिया। तो कुल मिला के हमारे पास अब दो वायर हो गई है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पे एक प्लग लेंगे। देखिए ये मेरे पास प्लग है, इसके अंदर वायर पहले से जुड़ी हुई है। तो हम देखिए एक ये वाली जो वायर है जिसके अंदर एलईडी लगी है, इसको एक साथ जोड़ के यहाँ पे टेप लगा देते हैं और ये वाली जो वायर है इसको हम इसके साथ में जोड़ देंगे। तो मैं फटाफट यहाँ पे टेप लगा लेता हूँ, उसके बाद फिर हम आपको दिखाएंगे कि ये लाइट जलेगी या फिर खराब होगी, सब कुछ आपके सामने लाइव होगा। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने टेप को बिल्कुल बढ़िया तरीके से लगा लिया है। अब यहाँ पे करंट का भी कोई खतरा नहीं है और बिजली का जो भी काम करो फ्रेंड आपको सेफ्टी के साथ में करना है। तो यहाँ पे हमने इसके कनेक्शन कर लिए हैं। अब चलिए मैं आपको जला के दिखाता हूँ कि ये जो jhalar light है यहाँ पे काम करेगी या ख़राब हो जाएगी। सब कुछ आपके सामने लाइव है फ्रेंड, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं वीडियो को कट कर रहा हूँ या फिर कुछ और कर रहा हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, आप देख सकते हो कि हमारी जो jhalar light है बिल्कुल बढ़िया तरीके से फुल रोशनी में काम कर रही है। ये देखिए एक बार मैं अपने ऊपर वाली लाइट को बंद कर, आप देख सकते हो फ्रेंड कि ये jhalar light हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से यहाँ पे फुल रोशनी में काम कर रही है फ्रेंड। तो इस तरीके से फ्रेंड अगर आपकी ये डिब्बी खराब भी हो जाती है तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, आप Direct यहाँ पे बिना डिब्बी के भी इसे जला सकते हो। बस ये रहेगा फ्रेंड कि जैसे कि इस डिब्बी के साथ में क्या था कि ये लाइट हमारी यहाँ पे ब्लिंकिंग कर रही थी अलग-अलग डिजाइन से, वो काम नहीं हो पाएगा। बाकी आप इसी तरीके से इसे कंटिन्यू सिंपल झालर की तरह यूज कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।